तो आज की इस वीडियो में हम लोग लीनियर इक्वेशन की कुछ प्रॉब्लम्स करने वाले हैं और जितने भी प्रॉब्लम्स हम लोग करने वाले हैं उसमें पॉइंट यानी कि डेसिमल पॉइंट का इस्तेमाल होने वाला है। तो इसके पहले भी हमने इस तरह के वीडियोज बना रखे हैं जिनमें लीनियर इक्वेशन के बारे में बात किया है, ट्रांसपोज के बारे में बात किया है। तो अगर आपने वो वीडियोज नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, जाकर आप उसको देख सकते हैं। तो चलिए इस प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए आप यहाँ पर देखिए 0.3x लिखा हुआ है, इधर है 0.28x। तो x की वैल्यू निकालने के लिए दोनों जो x वाले टर्म हैं उनको एक साथ करना पड़ेगा। तो 0.28x को हम लेफ्ट साइड में लेकर आएंगे और जो ये 0.3x है इसको ऐसे ही रहने देते हैं। तो जब ये 0.28x लेफ्ट में आएगा तो इसका साइन बदल जाएगा। तो पहले ये पॉजिटिव है और अभी इधर आके ये निगेटिव हो जाएगा 0.28x। और ऐसे ही ये जो 1.16 है ये अपनी जगह पे ही है, अपनी ही साइड में है, तो इसको ऐसे ही लिख लेंगे। और जो ये 0.4 है इसको हम राइट में लेकर जाएंगे तो इसका भी साइन बदल जाएगा, तो ये माइनस जीरो पॉइंट फोर हो जाएगा। अब 0.3x में से 0.28x को हमको सब्ट्रैक्ट करना है। तो सिंपल है भैया, 0.3 में से 0.28 को सब्ट्रैक्ट करना है, तो 3 के बगल में हम चाहें तो 0 लिख सकते हैं। हम यहाँ पर सब कुछ डिटेल में बताते हैं, चाहे वो छोटे से छोटा सम हो या कोई भी मल्टीप्लिकेशन हो, डिवीजन हो, सब कुछ यहाँ पर हम डिटेल में बताते हैं ताकि ऐसे बच्चे जिनका बेसिक बिल्कुल भी क्लियर नहीं है उनको भी सीखने को मिले, वो भी इससे समझ सकें। तो जिन बच्चों को ये सब आता है वे वीडियो को थोड़ा फास्ट करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर 0.30 में से 0.28 को सब्ट्रैक्ट करेंगे, 10 में से 8 जाएगा 2 और यहाँ पे 2 में से 2 जाएगा 0, यानी कि 0.02 बचेगा। क्या बचेगा? 0.02x। और इधर 1.16 में से 0.4 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या बचेगा? 6, और 11 में से 4 जाएगा 7, तो 0.76, 0.76 बचेगा। तो x की वैल्यू निकालने के लिए अब क्योंकि यहाँ पर 0.02 का x में मल्टीप्लाई हो रहा है तो दूसरे साइड जाता है तो यहाँ पे डिवाइड करता है, क्रॉस में जाता है, तो 0.76 डिवाइडेड बाई 0.02 हो जाएगा। अब x की वैल्यू फाइंड करनी है तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे न्यूमरेटर वाले पार्ट में पॉइंट के बाद दो प्लेस है और डिनोमिनेटर में भी पॉइंट के बाद दो प्लेस है। तो यहाँ पे अगर हम 100 का मल्टीप्लाई कर दें दोनों में तो पॉइंट गायब हो जाएगा, तो ऊपर हो जाएगा 76, नीचे हो जाएगा 2। अब 2 से 76 को डिवाइड कर देंगे तो 38 आ जाएगा और यही इसका फाइनल रिजल्ट होगा। अगला प्रॉब्लम करते हैं, 0.5x plus x upon three equals 0.25x plus seven. तो यहाँ पर एक काम कर लेते हैं, फाइव एक्स और एक्स अपान थ्री यहाँ पर है, तो यहाँ पर थ्री को एलसीएम में रख लेते हैं। जब थ्री को एलसीएम में रखेंगे तो थ्री और जीरो पॉइंट फाइव एक्स का मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा तीन पचे पंद्रह यानी कि वन पॉइंट फाइव एक्स। और इधर पहले भी तीन था और अभी भी तीन है, तो यहाँ पर कोई चेंज नहीं आएगा, अभी भी यहाँ पे x होगा और राइट साइड में जैसे है वैसे ही लिख देंगे। अब वन पॉइंट फाइव एक्स और x को ऐड करना है, x यानी कि x के पहले क्या है, वन है, तो वन एक्स और वन पॉइंट फाइव एक्स दोनों ऐड करेंगे टू पॉइंट फाइव एक्स हो जाएगा। और यहाँ पर थ्री का इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, जब थ्री का क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, तीन का अगर पच्चीस में गुणा कर दिया जाए तो होगा पचहत्तर, लेकिन दो प्लेस पे पॉइंट लगाना है तो दो प्लेस पे पॉइंट लगेगा वन टू यानी कि zero point seven five x होगा प्लस, और तीन का सात में भी करना पड़ेगा तो यहाँ पे इक्कीस आ जाएगा। इसके बाद zero point seven five x को हम लेफ्ट साइड में कर लेते हैं, तो two point five x minus zero point seven five x equals twenty one. अब टू पॉइंट फाइव एक्स में से zero point seven five x को सब्ट्रैक्ट करना है, तो टू पॉइंट फाइव और ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव, पॉइंट के नीचे पॉइंट लगा देंगे और सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो पाँच के बगल में जीरो लिख सकते हैं, दस में से पाँच जाएगा पाँच, यहाँ पे चार बचेगा, चौदह में से सात जाएगा सात और यहाँ पे वन बचेगा, तो one point seven five x और इधर है ट्वेंटी वन। अब जब x की वैल्यू निकालेंगे तो इधर वन पॉइंट सेवन फाइव इधर क्रॉस में चला जाएगा, ये हो जाएगा twenty one upon one point seven five. तो फाइनली x की वैल्यू फाइंड करने के लिए हमको ट्वेंटी वन को डिवाइड करना पड़ेगा वन पॉइंट सेवन फाइव से। अब यहाँ पे पॉइंट के बाद दो प्लेस है तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देंगे तो पॉइंट गायब हो जाएगा, तो x की वैल्यू कुछ ऐसे हो जाएगी ट्वेंटी वन मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड और नीचे हंड्रेड से मल्टीप्लाई होके पॉइंट ख़त्म हो जाएगा तो वन सेवेंटी फाइव बन जाएगा। इसके बाद हंड्रेड और वन सेवेंटी फाइव को फाइव से डिवाइड कर लेते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी और इधर तीन से पाँच बार में पंद्रह और पाँच से पाँच बार में पच्चीस। अब बीस और पैंतीस वापस से पाँच से कट सकता है तो चार बार में कट जाएगा और ये सात बार में कट जाएगा, और ये सात से इक्कीस को काट सकते हैं तीन बार में, तो x बराबर हो जाएगा चार का तीन में गुणा कर देंगे तो यहाँ से ट्वेल्व यानी कि बारह हमको मिल जाएगा। अब देखिए इसको हमको सॉल्व करना है तो यहाँ पर हम इसको दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर हम आपको दोनों तरीका बताने वाले हैं। तो सबसे पहले जो पहला तरीका है उससे कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जीरो पॉइंट सिक्स और टू एक्स माइनस थ्री इन दोनों का मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इस पूरे को हम क्या कर रहे हैं, एक साथ राइट साइड में भेज दे रहे हैं। तो क्या हो जाएगा, इधर ये two point four three minus x बचेगा और ये पूरा उठ के चला जाएगा दूसरे साइड। जब ये दूसरे साइड जाएगा तो आप जो ये माइनस देख रहे हैं यहाँ पर, ये माइनस बदल के प्लस हो जाएगा 0.6 टू एक्स माइनस थ्री। अब बहुत से बच्चे यहाँ पर गलती क्या करते हैं, गलती ये करेंगे कि यहाँ पर जो ये टू एक्स माइनस थ्री है इसका भी साइन चेंज कर देते हैं, इसको भी प्लस कर देते हैं। तो जैसे ही आप इस तरीके से कर देंगे वहां पे ये गलत हो जाएगा। अब क्यों गलत हो जाएगा, क्योंकि ये जो 0.6 और टू एक्स माइनस थ्री है ये एक साथ है। 0.6 और टू एक्स माइनस थ्री का यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है, ये पूरा एक साथ है। तो जब ये एक साथ उठ के दूसरे साइड जाएगा तो जो ये मेन साइन है, जो कि 0.6 के पहले यहाँ पर मेन साइन जो यहाँ पर लिखा हुआ है, यही बस चेंज होगा, बाकी ये जो ब्रैकेट वाला साइन है वो चेंज नहीं होगा। अब इसको सॉल्व करना है। अब चाहें तो आप यहाँ पर देखिए 2.4 है और इधर है 0.6। अगर हम दोनों साइड 10 का मल्टीप्लाई कर दें, दोनों साइड अगर 10 का मल्टीप्लाई कर दें तो ये पॉइंट गायब हो जाएगा। देखिए पॉइंट के बाद इसमें एक प्लेस है, इधर भी पॉइंट के बाद एक ही प्लेस है। दोनों साइड अगर 10 का मल्टीप्लाई कर दें तो ये पॉइंट यहाँ से गायब हो जाएगा। तो इसको चाहें तो हम लोग पॉइंट को हटा के ऐसे लिख सकते हैं, ये कुछ इस प्रकार से बन जाएगा। अब यहाँ पर भी कई लोगों को डाउट हो सकता है कि सर यहाँ पर 2.4 में तो 10 का मल्टीप्लाई हो गया, तो आपने 3 माइनस एक्स में 10 का मल्टीप्लाई क्यों नहीं किया। तो फिर से बात वही है, क्योंकि ये जो 2.4 है और 3 माइनस एक्स है ये पूरा एक साथ है, तो मल्टीप्लाई किसी एक में ही करना पड़ेगा। या तो आप 2.4 में करिए या तो इस ब्रैकेट में करिए। तो यहाँ पर हमने क्या किया, पॉइंट को हटाने के लिए 2.4 में मल्टीप्लाई कर दिया और राइट साइड में भी ऐसा ही हमने किया, यहाँ पर 0.6 और ये जो ब्रैकेट है टू एक्स माइनस थ्री दोनों एक साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर भी 10 का मल्टीप्लाई करके हमने 0.6 को 6 बना लिया। अब देखिए इस साइड 6 है, इस साइड 24 है, तो ये कैंसिल हो सकता है और यहाँ पे 6 से 24 कट के 4 बचेगा। अब सिंपली हम लोग क्या करेंगे, 4 का 3 में गुणा कर देंगे 12 और 4 का x में भी गुणा कर देंगे तो ये माइनस के साथ 4x आ जाएगा और इधर है टू एक्स माइनस थ्री। अब इधर जो ये टू एक्स है उसको लेफ्ट में लेकर आ रहे हैं तो माइनस फोर एक्स पहले से है, टू एक्स इधर आएगा तो माइनस टू एक्स बन जाएगा और राइट में माइनस थ्री पहले से है और ट्वेल्व जब राइट में जाएगा तो इसका भी साइन बदलेगा, माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। अब minus four x minus two x minus six x हो जाएगा और ये minus three minus twelve minus fifteen हो जाएगा। अब दोनों साइड माइनस है तो माइनस को हटा सकते हैं। तो अब यहाँ पर हो जाएगा x equals fifteen by six, दोनों तीन से कट जाएगा तो पाँच से तीन बार में और ये दो से तीन बार में, तो फाइव बाई टू इसका आंसर हो जाएगा। अब इसी को हम सेकेंड तरीके से कर रहे हैं, two point four three minus x minus zero point six two x minus three equals zero. अब सेकेंड तरीका ये है कि हम इसको राइट साइड में नहीं भेज रहे हैं, इसको लेफ्ट में ही सॉल्व कर ले रहे हैं। तो फिर से हम क्या कर रहे हैं, दोनों साइड में टेन का मल्टीप्लाई कर ले रहे हैं। तो राइट साइड में टेन का मल्टीप्लाई करने से जीरो ही आएगा, क्योंकि जीरो में आप किसी का भी मल्टीप्लाई करिए जीरो ही मिलने वाला है, तो राइट साइड में तो जीरो ही होगा। बाकी अगर टेन का मल्टीप्लाई लेफ्ट में करेंगे तो फिर से वही बात, इसमें भी टेन का मल्टीप्लाई होगा और ये अलग है तो इसमें भी टेन का मल्टीप्लाई होगा। दोनों में हमको टेन का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर ये अलग है और माइनस के बाद ये अलग है, तो दोनों में टेन का मल्टीप्लाई होगा। तो ये ऐसे बन जाएगा चौबीस तीन माइनस एक्स माइनस छः टू एक्स माइनस थ्री। अब यहाँ से ये चौबीस यहाँ हो जाएगा बहत्तर, चौबीस का एक्स में होगा तो चौबीस एक्स, और यहाँ से माइनस सिक्स का टू एक्स में करेंगे तो माइनस बारह एक्स, और माइनस सिक्स का माइनस थ्री में करेंगे तो दो बार माइनस आ गया तो प्लस, और छः का तीन में होगा तो अट्ठारह हो जाएगा। अब माइनस चौबीस एक्स माइनस बारह एक्स, इन दोनों को जोड़ देंगे तो माइनस थर्टी सिक्स एक्स हो जाएगा, और सेवेंटी टू और एटीन को ऐड करेंगे तो आठ दो दस, सात एक आठ एक नौ, नाइन्टी हो जाएगा। अब ये नाइन्टी को राइट साइड भेज रहे हैं तो minus thirty six x equals minus ninety. अब दोनों साइड माइनस आ गया तो माइनस माइनस कैंसिल कर सकते हैं, और यहाँ पे फाइनली x निकालना है तो नाइन्टी अपान थर्टी सिक्स है। दोनों को यहाँ पे हम डायरेक्ट एटीन से काट दे रहे हैं तो अट्ठारह से ये पाँच बार में नब्बे आ जाएगा और अट्ठारह से दो बार में छत्तीस आ जाएगा। तो यहाँ पे x आ गया फाइव बाई टू, तो फिर से सेम रिजल्ट हमको मिल चुका है। अब आप कमेंट सेक्शन में इस सवाल का जवाब जरूर बताएं।